वीडियो में बात करेंगे जो हमारी एक और प्रीमियम सीरीज चल रही है लंका प्रीमियर लीग, जिसमें आपने कल भी हमारी विनिंग अच्छी खासी देखी होगी। हमने 37 में से 29 कॉन्टेस्ट यहाँ पर विन किए, एक लाख दस हज़ार लगा करके एक लाख अस्सी हज़ार रुपये प्रॉफिट हमने कमाया। इसमें पचपन हज़ार और हम विन कर चुके थे। आप लाइव विनिंग प्रूफ का वीडियो देखना, आपको इसके बारे में डिटेल में बात पता लग जाएगी किस तरीके से हम विन करते हैं। अब यहाँ पे इस मैच की अगर मैं बात करूँ, ये मैच हो रहा है उसी वेन्यू पे कोलंबो में जहाँ की पिछले कुछ मैचेज आपको देखने को मिले हैं। जाफना किंग्स की बात की जाए, इसके पहले लंका प्रीमियर लीग के दो सीजन हुए हैं, ये तीसरा सीजन है, दोनों ही सीजन जाफना किंग ने विन किए हैं। ये सीजन भी इनका अच्छा जा रहा है, सात में से पाँच मैच जीत करके आ रही है, दो मैच इन्होंने हारा है। वहीं अगर मैं कोलंबो स्टार्स की बात करूँ तो इन्होंने सात में से तीन मैच जीते हैं। सात मैच इन्होंने भी खेले हैं लेकिन तीन जीते हैं सात में से, और इन्होंने चार मैच हारे हैं, यानी जाफना किंग्स की टीम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रही है। अब लंका प्रीमियर लीग की बात करूँ तो आज की डेट में दो मैच खेले जाएंगे, दोनों ही लीग स्टेज के मैचेज हैं। उसके बाद आपको डायरेक्टली यहाँ पे चार और मैचेज, नॉकआउट मैचेस देखने को मिलेंगे। क्वालिफायर वन, एलिमिनेटर आपको देखने को मिलेगा, फिर आपको क्वालिफायर टू देखने को मिलेगा, and ultimately twenty third of December को आपको इसका फाइनल मुकाबला देखने को मिलेगा, जिसमें आपको हमारी बड़ी विनिंग होते हुए दिखेगी। इस सीजन यहाँ पे चार मैच हुए हैं इस वेन्यू पे। मैं, मेरे पास सारे स्टैट्स लिखे हुए हैं, मैं आपको डायरेक्टली बता सकता था, लेकिन आपको डायरेक्टली क्रिक बज पे या किसी दूसरे एप्लीकेशन पे जा कर के ये देखना चाहिए, इससे आपको ज़्यादा बेटर समझ में आएगा, सारी चीज़ें आपको क्लियरली समझ में आएंगी। सबसे पहले देखा जाता है कि विकेट्स कैसे गिर रहे हैं। दोनों इनिंग में विकेट गिर रहा है, यहाँ पाँच गिरा, यहाँ दस गिरा, यहाँ पे दस गिरा लेकिन यहाँ पे एक ही गिरा, यहाँ आठ, यहाँ नौ, यहाँ सात, यहाँ नौ, यानी आपको दोनों इनिंग के बॉलर लेने हैं। पहले ये चीज़ आपको क्लियर करनी होगी। दूसरी चीज़, यहाँ पे जो चार मैच हुए हैं, दो मैच बैटिंग फर्स्ट ने विन किया है, तीन match in fact batting first ने विन किया है, एक मैच यहाँ पे बैटिंग सेकंड ने विन किया है, यानी यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट करने वाले टीम के जीतने का अच्छा रिकॉर्ड है। अब यहाँ पे तीसरी चीज़ हम देखते हैं, रन कैसे बन रहे हैं। 178 बना, यानी बैटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है इस पिच पे। 170 बना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 160 बना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ 106 बना तो इनकी टीम और इनके बैट्समैन में प्रॉब्लम है, ये बात भी आपको क्लियर हो गई, यानी ये एक बैटिंग फ्रेंडली पिच है। अब यहाँ बात आती है पेसर्स को कितने विकेट मिले, स्पिनर्स को कितने विकेट मिले। मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जो श्रीलंका की पिच होती है वहाँ पेसर्स से ज़्यादा स्पिनर्स को मदद मिलती है, इसीलिए वहाँ पे एक से एक स्पिनर आपने देखे होंगे, मुथैया मुरलीधरन, अजंता मेंडिस और भी ना जाने कितने, अभी तो थिक्साना है, हसरंगा है, बहुत अच्छे अच्छे स्पिनर यहाँ से होकर के निकलते हैं। पाकिस्तान से अच्छे पेसर स्विंग कराने वाले बॉलर आते हैं, तगड़े गेंदबाज आते हैं और यहाँ से स्पिनर आते हैं। अब यहाँ पे ये बात भी आपको क्लियर हो गई। अब आपको डिटेल में देखना है तो इसको ओपन करके देखो कि यहाँ पे किसने कितने विकेट लिए। यहाँ देख सकते हो ये जो चार विकेट है, चारों के चारों पेसर ने लिए।
यहाँ अगर बात की जाए, यहाँ पे पेसर, पेसर चार विकेट, पेसर पाँच विकेट और यहाँ पे बाकी स्पिनर है ये चारों, तीनों चार विकेट पेसर ने, स्पिनर ने लिए। तो इस तरह की चीज़ें हैं। पेसर को कई बार जल्दी ज़्यादा विकेट मिल जाता है, डेथ ओवर में कराते हैं, इंपॉर्टेंट टाइम पे वो बॉलिंग कराते हैं। अब जो हमारा मेन फोकस होना चाहिए टीम के फॉर्मेशन पे होना चाहिए कि टीम हमको कैसे बनानी है। तो यहाँ पे दो तरह की टीम बनेगी। जिस टीम की पहले बैटिंग आ रही है उसके आपको एक्स्ट्रा बैट्समैन लेकर के चलने होंगे क्योंकि जीतने के चांस उन, उनके हैं। तो मैं जो टीम बना रहा हूँ अभी फ़िलहाल जाफना किंग्स को मान के चल रहा हूँ कि उनकी पहले बैटिंग आएगी। यहाँ से आपको गुरबाज को लेकर चलना है, तेईस रन बनाए तो अच्छी फॉर्म में दिख रहे हैं। अब इसका फर्नांडो है जिनको आप बिल्कुल भी अपनी टीम से नहीं हटा सकते, इंपॉर्टेंट रहेंगे, लगातार अच्छा किया। लास्ट मैच आफिफ हुसैन खेले थे, वन डाउन बैटिंग करने आए थे, एक ही मैच में इन्होंने 54 रन की इनिंग खेली, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सदीरा समरा विक्रमा को आप इग्नोर कर सकते हो, वैसे ये लगातार अच्छा खेल रहे हैं, लास्ट मैच में बत्तीस रन बनाया, नंबर चार पे आते हैं, विकेट कीपिंग से भी आपको पॉइंट देंगे। इसके अलावा शोएब मलिक जो लगातार अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे थे, लास्ट मैच में जीरो पे आउट हो गए थे, इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। बट हमने टॉप फोर बैट्समैन यहाँ पे ले लिया है बिकॉज हम ये मान के टीम बना रहे हैं कि इस टीम की पहले बैटिंग आएगी। अब इनके बॉलर्स हम ले लेते हैं यहाँ पे। उसके बाद थिसारा परेरा नंबर पाँच पे आएंगे, दो ओवर बॉलिंग भी कराई थी इन्होंने लास्ट मैच में, रन भी अच्छे खासे मारे थे, लगभग छब्बीस रन इन्होंने तेरह बॉल में मारे थे। आप चारों ट्राई कर सकते हो, लेकिन बैटिंग कितनी आएगी ये भरोसा नहीं है। तो यहाँ पे मेनली बॉलर हम ले लेते हैं। बी फर्नांडो फिर से तीन विकेट, जेम्स फुलर लगातार अच्छा कर रहे हैं, डेथ ओवर में कराते हैं, इन्होंने दो विकेट लिया। ये विजय वेस्कांत करके एक प्लेयर है, ये जब भी खेलते हैं तो विकेट लेते हैं, दो विकेट फिर से लिया, लेग स्पिनर है। अब यहाँ पे एक बॉलर है जिनको मिस करना तो मेरे ख्याल से सही नहीं है, थिक्साना, इनको भी लेना पड़ेगा, भले ही इस सीजन उतना विकेट इन्होंने नहीं लिया, एक ही विकेट लिया लास्ट मैच में भी। तो जो अच्छे स्पिनर है उसको टीम बहुत संभल के खेल रही है। जैसे आपने हसरंगा को देखा होगा, इस सीजन ज़्यादा विकेट्स उनको नहीं मिला क्योंकि बॉलर ट्राई नहीं, बैट्समैन ट्राई नहीं कर रहे हैं कि इन पे शॉट लगाया जाए, उनको पहले से पता है शॉट लगाने जाएंगे तो आउट हो जाएंगे, तो संभल करके टीम इनको खेल रही है। तो यहाँ पे थिक्साना को या तो लो या तो इनको लो, ये आप पे डिपेंड करता है। एक काम और आप कर सकते हो, मैं आपको बता दूं। अच्छा, यहाँ पे वेलांगे करके एक बॉलर है, इनको कभी बॉलिंग दी जाती है कभी नहीं, जब दी जाती है तो बहुत विकेट लेते हैं। लास्ट मैच में दो ओवर दिया गया बट इनको विकेट नहीं मिला था। तो यहाँ पे ये एक डिफरेंशियल पिक आपके लिए साबित हो सकते हैं और शानदार बॉलर है। राइट हैंडर के अगेंस्ट करेंगे, लेफ्ट आर्म स्पिनर है, यहाँ पे देख सकते हो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, तो राइट हैंडर्स के सामने ये एक ऐसे बॉलर है जिनको खेलना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। अब यहाँ पे मैंने जो बोला आप क्या चेंज कर सकते हो, सदीरा समरा विक्रमा को हटाओ, थिक्साना को भी लो और इनको भी लो, विजय वेस्कांत को।
इस तरीके से भी आप टीम बना सकते हो। अब यहाँ पे दूसरी टीम की बात कर लेते हैं। कोलंबो स्टार्स की बात की जाए तो इनके बैट्समैन में कोई भी कंसिस्टेंसी नहीं है। कभी स्टार्टिंग के मैच में डिकवेला ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था, बाद में लगातार फ्लॉप, कोई मैच में नहीं चले, लास्ट मैच में भी जीरो पे आउट हुए। चंडीमल अच्छा कर रहे हैं, कुछ ना कुछ पॉइंट आपको देंगे, बीस रन बनाए, उसके पहले भी अच्छी इनिंग खेली थी। यहाँ से सी एस लंका एक अच्छे प्लेयर है, लास्ट मैच में फ्लॉप रहे, लेकिन इसके पहले के मैचेज में इनका परफॉर्मेंस आप देखो बहुत ही शानदार रहा, sixty nine point eighty seven point, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। एंजेलो मैथ्यूज़ ने 41 रन की काफ़ी अच्छी इनिंग खेली, लेकिन बैटिंग थोड़ी नीचे आती है और अब बॉलिंग भी ये नहीं करा रहे, तो हम इंपॉर्टेंट बॉलर को भी लेना पड़ेगा इनकी टीम के, क्योंकि मैंने आपको बताया दोनों इनिंग में विकेट गिरते हैं, तो हम लोग जो बात कहते हैं उसी के अकॉर्डिंग हम टीम बनाते हैं। आपको भी ये चीज़ ध्यान देनी चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे वन साइडेड मैच होगा, जाफना किंग्स पहले बैटिंग कर रही है तो इनको ऑल आउट कर देगी जल्दी, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पे पहले अगर बैटिंग करने आ रही है जाफना किंग, जिस हिसाब से मैं टीम बना रहा हूँ, तो विकेट तो इनके भी गिरेंगे, तो इनके बॉलर आपको लेना ज़रूरी है, जो जो इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको लेना है सबसे पहले रंजीता को, भले ही लास्ट के दो मैच से अच्छा नहीं किया है, हमने जिस मैच में इनको वाइस कैप्टन बनाया था उसी मैच में इन्होंने पाँच विकेट लिया था, आपको याद होगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा यहाँ से वेंडर से भी करा रहे हैं चार ओवर, इनको ले सकते हो। सुरंगा लकमल आपको दिखाई देंगे, इन्होंने दो ही ओवर कराया था, एक विकेट लिया था, कभी चार ओवर कराते हैं, कभी दो ओवर कराते हैं। बट यहाँ से मैं एक ऑलराउंडर लेना चाहता हूँ, डैट इज़ बेनी होवेल। ये भी तीन से चार ओवर कराते हैं और इनका एक प्लस पॉइंट है, बैटिंग भी अच्छी कर रहे हैं। यहाँ पे करीम जनत है, ये कभी भी अच्छी बॉलिंग से और बैटिंग से परफॉर्मेंस कर सकते हैं। आपने अबू धाबी टी टेन में भी देखा होगा, यूएई के प्लेयर है और काफ़ी अच्छा ये करते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे टीम बन के तैयार हुई है। जहाँ तक कैप्टन वाइस कैप्टन का सवाल है तो मैं जाफना किंग्स की तरफ से कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहूँगा। अगर यहाँ पे पहले बॉलिंग आती है या सेकंड भी आती है तो बिस्वा फर्नांडो एक अच्छी पिक है। हाँ, इन्होंने जितने मैचेस खेले हर मैच में दो विकेट, तीन विकेट, चार विकेट इस तरीके से इन्होंने लिए हैं। तो ये एक विकेट टेकिंग बॉलर है, आप इनको बना सकते हो। जहाँ तक बैट्समैन का सवाल है, किसी का कोई भरोसा नहीं है, कौन कितना रन बनाएगा कोई भरोसा नहीं है। तो बैट्समैन को अभी बनाना सही नहीं है, दोनों इनिंग में विकेट गिरते हैं, विकेट तो बॉलर लेगा ही लेगा। प्लस वेस्कांत या थिक्सानो का वाइस कैप्टन बना सकते हो। कोलंबो स्टार्स की तरफ से अगर आपको बहुत अच्छी है, इच्छा है, दिली इच्छा है आपको कि आपको बनाना ही बनाना है, आपने कसम खा ली है कि हमको इन्हीं को जिताना है, तो फिर आप यहाँ पे बेनी होवेल को बना सकते हो। लास्ट मैच में फ्लॉप रहे थे, ये भी याद रख लेना। लास्ट मैच में बैटिंग से भी जीरो पे आउट हुए थे और तीन ओवर में विकेट भी कोई नहीं लिया था। तो जब ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो बैटिंग बॉलिंग सब कुछ कर डालते हैं, और नहीं करते हैं तो बिल्कुल नहीं करते हैं, ये आपको याद रखना है। सी एस लंका का वही हाल है, खेलते हैं तो बड़ी इनिंग खेलते हैं, छोटी इनिंग इनको खेलने नहीं आती है।
चंडीमल अच्छा कर रहे हैं, कंसिस्टेंसी के साथ कर रहे हैं, लेकिन कब फ्लॉप होंगे कुछ कहा नहीं जा सकता है। बॉलिंग में अगर इनकी टीम की पहले बॉलिंग आती है तो के रंजीता को आप बना सकते हो वाइस कैप्टन। वैसे ये भी विकेट नहीं ले रहे हैं दो तीन मैचेस से लास्ट लास्ट के, तो ये आप देख लेना। वेंडरसे का एक हमने ऑप्शन दिया, वो भी अच्छी पिक है। और बैटिंग सेक्शन में कुछ और ऑप्शन है, जैसे कि यहाँ पे रवि बोपारा भी है, ये भी एक ओवर कराते हैं, कई बार विकेट ले जाते हैं उसी एक ओवर में। और डेथ ओवर और फिनिशर के तौर पे आकर के तीस चालीस रन आसानी से बना सकते हैं। सेम यहाँ पे शोएब मलिक का भी है, अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, एंजेलो मैथ्यूस है, तिसारा परेरा है। कुछ बैट्समैन मैंने यहाँ पे छोड़े हुए हैं, टॉप ऑर्डर के सभी बैट्समैन मैंने कवर किए हैं। तो बाकी चीज़ें आपको अपना दिमाग लगा करके काम करना है, पैसा आपका है, दिमाग आपका होना चाहिए। जो हमको सजेस्ट करना था वो हमने आपको कर दिया। अब बात करते हैं पेड मेंबरशिप की, तो हमारा एकमात्र नंबर यही है nine one four zero two double three four seven four. हमने लंका प्रीमियर लीग के पहले ही आप सभी को बताया था कि हमारी तीन premier league premium league start हो रही है। बिग बैश लीग अभी जस्ट स्टार्ट हुई है, ग्यारह फरवरी को इसका फाइनल मैच खेला जाएगा। प्लस तेईस दिसंबर से सुपर स्मैश स्टार्ट हो रहा है, ग्यारह फरवरी को इसका फाइनल मैच खेला जाएगा। लंका प्रीमियर लीग में अब जितने ही मैचेज है जैकपॉट मैचेज है, तो इसमें नंबर ऑफ मैचेस से मतलब नहीं होता, अभी भी आप इसका पैकेज ले सकते हो, लेकिन इसका चार्ज इंक्रीज कर दिया गया है। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपका होस्ट दोस्त अंकुर साइनिंग आउट, बाय बाय।